आगच्छन्तु विद्यार्थिनः। व्याकरणं पठामः और व्याकरण में भी हम किसकी चर्चा करेंगे आज? शब्द रूपों के बारे में बच्चों। शब्द रूप अपन बहुत पढ़ते हैं, राम है रामौ रामा, रामम रामौ रामान, रामेण रामाभ्याम रामै, रामाय रामाभ्याम रामेभ्य, रामात रामाभ्याम रामेभ्य, रामस्य रामयो रामाणाम, रामे रामयो रामेषु, हे राम हे राम हे रामा। इस प्रकार के हम अनेकों शब्द पढ़ते हैं। फल शब्द, वधु शब्द, रमा शब्द, वारी शब्द, इस प्रकार के मन शब्द, न जाने कितने शब्द पढ़ते हैं और हम उनको याद भी करते हैं। प्यारे बच्चों, मैं आपको ये शब्द रूप पढ़ाने नहीं आया हूं, केवल मैं आपको बताने आया हूं कि उनका किस प्रकार से उन शब्द रूपों का वाक्यों में किस प्रकार से प्रयोग किया जाता है। बच्चों, मैं यहां बहुत सारे रूप आपको बता सकता था, लेकिन मैंने उनका संक्षेप में किस प्रकार के यदि कोई शब्द रूप है तो उनका हमको किस प्रकार से वाक्य में प्रयोग करना चाहिए, इसका आज हम अध्ययन करेंगे। विद्यार्थियों, बहुत संक्षेप में, ये छोटा बहुत बहुत छोटा वीडियो होगा, लेकिन आपके अच्छे से समझ में आएगा, ऐसी मेरी ऐसा मेरा विश्वास है। बच्चों, आइए देखते हैं शब्द रूप का हमको क्या करना होता है। वाक्येषु शब्द का प्रयोग किस प्रकार से करते हैं बच्चों। ध्यातव्य बिंदवः, यानी जो बिंदु ध्यान देने योग्य है आपके लिए कि शब्द रूपों को आधार मान बनाकर उनका वाक्यों में प्रयोग करने के लिए निम्नलिखित बातों का ध्यान रखना चाहिए। कैसे? सर्वप्रथम प्रदत्त शब्द रूप की विभक्ति, यानी शब्द की विभक्ति और वचन को जानकर, यानी शब्द की विभक्ति और वचन को जानकर कि कौन सी विभक्ति है, उसमें कौन सा वचन है, एक वचन है, द्विवचन है या बहुवचन है, उसको जानकर के इस प्रकार का कम शब्दों वाला, इस प्रकार का कम शब्दों वाला क्या करना चाहिए, वाक्य सोचना चाहिए, जिसमें उस प्रदत्त शब्द का उसी रूप में प्रयोग हो सके। बच्चों आइए देखते हैं। तत्पश्चात उसमें कर्ता क्या है, क्रिया क्या है, उसका निर्धारण हमको करना चाहिए और नियम अनुसार उस शब्द का हमको प्रयोग करना चाहिए। बच्चों, मैं आपको अनुवाद प्रकरण के नाम से भी आपको पढ़ा चुका, उसमें क्रियाओं के बारे में पांचों लकारों में आपको उसका अध्ययन करवा चुका हूं। आप उसको देखेंगे तो आपके वो अच्छे से समझ में आ जाएगा। इसके अलावा आपको मैं आगे जब धातु रूप है उसका भी थोड़ा संक्षेप में वाक्य प्रयोग देखेंगे, उसमें भी हम देख लेंगे बच्चों। तो उस वाक्य में कर्ता क्रिया का निर्धारण करते हुए उनके नियमों ही शब्द रूप, रूपों का प्रयोग करना चाहिए। बच्चों, कारकों एवं उपपद विभक्तियों का ज्ञान भी वाक्य प्रयोग के लिए क्या है, अत्यावश्यक है। यानी कारकों एवं उपपद विभक्तियों का ज्ञान भी वाक्य प्रयोग के लिए क्या है, अत्यावश्यक है। इसके लिए आगे दिए गए कारक प्रकरण के अंतर्गत नियमों को ध्यान में रखना चाहिए। यहाँ उदाहरणार्थ कुछ शब्द रूपों का वाक्य में प्रयोग दिया जा रहा है। जैसे बच्चों देखो, अब हमारे पास आ गया जैसे सर्वः सर्वौ सर्वे, अब सर्वे शब्द दे दिया आपको। अब आपको मैं यहां बहुत सारे रूप लिखा सकता था, सर्वः सर्वौ सर्वे, सर्वम सर्वौ सर्वान, सर्वेण सर्वाभ्याम सर्वै, इस प्रकार के सर्व और सर्वस्मयी सर्वाभ्याम सर्वेभ्य, इस प्रकार के आपको बहुत सारे रूप बता सकता था। तो उसी सर्वे शब्द का, यानी अब ये इसके आपको क्या देखना है कि सर्वे ये शब्द है किस लिंग में है, पुल्लिंग का है, सर्व है सर्वो सर्वे, इस प्रकार से रूप चलते हैं। पुल्लिंग का है, कौन से वचन में है? बहुवचन में है। पुल्लिंग और कौन से? बहुवचन में है बच्चों। इन दोनों चीजों को हमने निर्धारण कर लिया। अब अब क्या है, अब हमको उसी प्रकार का वाक्य दिमाग में सोचना चाहिए। तो हमने सर्वे ले लिया, यहां देखो, अब सर्वे बहुवचन है, पुल्लिंग का है, तो पुल्लिंग बहुवचन ही शब्द लेना है हमको। पुल्लिंग बहुवचन जैसे ले लिया, अध्यापकाः, बालकाः, छात्राः, सेवकाः, अर्चकाः, धावकाः, और बहुत सारे और भी शब्द हो सकते हैं। तो हमने ले लिया बालक, सर्वे बालकाः। अब इसके अनुसार सर्वे बालका के अनुसार क्या आएगी? क्रिया, गच्छन्ति। अब यहाँ एक वचन होता यानी सर्व होता तो एक तो गच्छति होता, लेकिन सर्वे आया ना बहुवचन, तो सर्वे बालका गृहम गच्छन्ति। उसी प्रकार से जैसे सर्वासु दे दिया। अब सर्वासु आप समझो कौन से लिंग में है? स्त्रीलिंग में। कौन से लिंग में है? स्त्रीलिंग में। और कौन सी इसमें विभक्ति है बताओ? शब्द रूप याद होंगे आपको निश्चित रूप से। शब्द रूप मैंने इसलिए नहीं लिखा है कि आप अच्छे से उनको पढ़ लेते हैं पहले ही। सर्वाशु है। अब सर्वाशु सप्तमी विभक्ति का क्या है? बहुवचन है। सप्तमी का बहुवचन है, सप्तमी का बहुवचन है बच्चों। अब कौन से लिंग में है? स्त्रीलिंग में है। ये चीजें समझ में आ गई। अब यहां जो रमा सर्वाशु बालिकाशु, अब आगे का जो शब्द आएगा वो भी इसी विभक्ति में आएगा। क्या है? निपुणतमाः, यानी निपुणतम है। पूर्व है, अब जैसे पूर्व है या पूर्व है, इसमें भी लिंग निर्धारण कर लो, विभक्ति कर लो, वचन कर लो, तो अयम पूर्व पाठ वर्तते, यह पहला पाठ है। उसी प्रकार से जैसे पूर्वायाः, यानी पूर्वाया में कौन सी विभक्ति है बताओ? पूर्वाया में षष्ठी विभक्ति का एक वचन है और लिंग कौन सा है? स्त्रीलिंग है। तो यहां देखो ये अगला शब्द भी इसका ऐसा ही आ गया, इदम फलम पूर्वायाः बालिकायाः वर्तते, यानी पहले वाली बालिका का ये फल है। उसी प्रकार से प्रथम है, राम दशरथस्य प्रथम पुत्र आसीत, यानी प्रथम पुत्र है। उसी प्रकार से द्वितीयम भवान द्वितीयम पाठम स्मरतु, यानी आप दूसरा पाठ याद करो। उसी प्रकार से हरये, हरि को भक्ति, हरये भक्ति रोचते, यानी हरि को भक्ति अच्छी लगती है। उसी प्रकार से देखो बच्चों सखीभ्य, अब यहाँ चतुर्थी विभक्ति है, बहुवचन है, और सह सखीभ्य यानी सखियों को क्या देता है? फलानि ददाति, और फल देता है, फल देता है यानी मित्रों को। उसी प्रकार से पित्रा, अब जैसे पित्रा में आपको समझना है, अब पित्रा का वाक्य प्रयोग करना है, बालकः पित्रा सह गच्छति, यानी तृतीया विभक्ति है, तृतीया विभक्ति में सह आता है हमेशा। उसी प्रकार से पितु, तस्य पितु नाम रमेश अस्ति, उसके पिता का नाम क्या है? रमेश है। क्या है? रमेश है। उसी प्रकार से रमायै, सा रमायै पुस्तकम ददाति, वह रमा के लिए पुस्तक देता है। उसी प्रकार से गावः, अब ये गाव है तो गावः क्षेत्रम प्रति यानी गाय खेत की ओर जाती है। बच्चों क्या है, जो ये आप शब्द रूप देख रहे हैं वो किसी भी रूप में हो सकते हैं, कर्ता के रूप में भी हो सकते हैं, विशेषण के रूप में भी हो सकते हैं, सर्वनाम के रूप में भी हो सकते हैं, तो उनका उसी हिसाब से प्रयोग किया जाता है बच्चों। उसी प्रकार से जैसे गाम, गाम दे दिया, गाम दोग्धि पयः, गाम दोग्धि पयः, यानी उसी प्रकार से राज्य, जनाः राज्य आज्ञां पालयन्ति, यानी जो लोग होते हैं वो राजा की आज्ञा का पालन करते हैं बच्चों। उसी प्रकार से विद्वान, विद्वान सर्वत्र पूज्यते, यानी विद्वान सर्वत्र पूजा जाता है। तो इस प्रकार से इनका हमने संक्षेप में वाक्य प्रयोग देखा बच्चों। इस प्रकार के वाक्य हमको बनाने आने चाहिए और हम इसका अभ्यास निरंतर करेंगे, हम निरंतर इसके बारे में सीखेंगे तो हम निश्चित रूप से वाक्य प्रयोगों को जान सकेंगे, जान सकेंगे। तो इसी के साथ ही आपका ये भाग पूर्ण होता है। आपके ये अच्छे से समझ में आया होगा, इसी आशा और विश्वास के साथ हम फिर से मिलते हैं। धन्यवाद, नमो नमः।